दोस्तों आज का जो वीडियो है रेजिस्टेंस के बारे में। दोस्तों जब रेजिस्टेंस ओपन हो जाता है तब आप इसका वैल्यू पता नहीं लगा सकते हो इस मल्टीमीटर से। कोई भी मल्टीमीटर से आप पता नहीं लगा सकते हो कि इस रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है। जब रेजिस्टेंस ख़राब हो जाएगा, जाता है, जब ओपन हो जाता है, तब मल्टीमीटर से आप पता नहीं लगा सकते हो। तो आपको पता लगाने के लिए आपको इसका कलर कोड के बारे में जानना पड़ता है और आपको ज्ञान करना पड़ता है। तो आज जो मैं ट्रिक्स लाया हूँ फ्रेंड्स, ना ही आपको कलर कोड के बारे में जानना है, ना ही आपको ज्ञान करना है। एक सेकेंड में आप पता लगा सकते हो कि रेजिस्टेंस कितने वैल्यू का है और आपको मल्टीमीटर का कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक सेकंड में पता लगा लगा लोगे आपके मोबाइल में ही। हम अभी आपको ले चलते हैं कि किस तरह से पता लगाओगे और एक सेकंड में कोई भी रेजिस्टेंस का वैल्यू आप पता लगा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक ऐप्स के ऐप्स में ले चलता हूँ और उस ऐप्स में ये सारे जो रेजिस्टेंस हैं सभी का मैं वैल्यू को ज्ञान करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है। तो चलिए मैंने एक दूसरा मोबाइल ले लिया आपको दिखाने के लिए। चलिए मैं इस मोबाइल को ओपन कर लेता हूँ और आपको चला जाना है प्ले स्टोर में, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए हम प्ले स्टोर चल जाते हैं। चलिए आपको दिखाता हूँ अभी। तो आप देख रहे हो प्ले स्टोर में मैं चला गया और आप तो फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर में जाके आपको सर्च करना है। आप देख रहे हो आर सी सी कैलकुलेटर, ठीक है। तो हम आर सी सी कैलकुलेटर को सर्च करेंगे और आप देख रहे हो यहाँ पर ये ऐप्स आ गया है Resistor color code. तो ये पहले से मैंने इंस्टॉल करके रखा हूँ, तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और एक रेजिस्टेंस को ज्ञान करके दिखाता हूँ कि किस तरह से रेजिस्टेंस को ज्ञान करते हैं। तो देखिए ये सामने आ गया आपका और आप एक रेजिस्टेंस में ले लूँगा फ्रेंड्स। और देख सकते हो आप इस रेजिस्टेंस का पहला जो कलर कोड है ब्राउन है, तो हम पहला नंबर को टच करेंगे, ठीक है। देखिए फर्स्ट बैंड वाला जो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसको हम टच करेंगे और यहाँ ब्राउन कर देंगे। देखिए रेजिस्टेंस ब्राउन हो गया। और सेकंड नंबर जो कलर है आपको दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स, अच्छा से देखिए, ये है ग्रीन, ठीक है। तो हम सेकंड नंबर को ग्रीन ही रखेंगे, तो ये ग्रीन ही है, बिल्कुल ठीक है ये। तो चलिए मैं ग्रीन कर लेता हूँ इसको और देखिए सेकंड नंबर में ग्रीन हो गया ये। और थर्ड नंबर पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये ऑरेंज है, तो हम इसको ऑरेंज ले लेंगे। देखिए थर्ड नंबर पे हम टच करेंगे ऑरेंज को, ठीक है। तो ये ऑरेंज हो गया। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये यहाँ पर आप देख सकते हो ये पंद्रह के ओम्स का हो गया, ठीक है। अब हम इसे मल्टीमीटर में आपको चेक करके दिखाता हूँ कि ये सही है या गलत है, ठीक है। आपको सिर्फ ये मैं दिखाने के लिए चेक कर रहा हूँ फ्रेंड्स, मल्टीमीटर में चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं, फिर भी मैं आपको चेक करके दिखा दूँ। देख लीजिए ये पंद्रह के ओम्स का है। तो चलिए हम मल्टीमीटर को ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। और हम यहाँ बीस के की रेंज में लगा देंगे फ्रेंड्स।
देखिए 20 के की रेंज में लगा देंगे मल्टीमीटर को। तो आप देख सकते हो मैंने 20 के की रेंज में लगा दिया मल्टीमीटर को। अब हम रेजिस्टेंस को चेक करके आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं एक हाथ से कैमरा कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, और आपको चेक करके दिखाता हूँ। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ चौदह पॉइंट बिरासी के, मतलब लगभग ये पंद्रह के दिख रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि आपको बता दूँ ये जो लास्ट वाला है कलर, ये गोल्डन कलर है, तो गोल्डन कलर जो लास्ट वाला है तो पाँच परसेंट कम या ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो ये सही है। और दूसरा रेजिस्टेंस मैं फिर से आपको चेक करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। चलिए अब हम दूसरा रेजिस्टेंस ले लेते हैं फ्रेंड्स। अब देख सकते हो ये दूसरा रेजिस्टेंस मैंने ले चुका हूँ और इसका जो कलर आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, फर्स्ट कलर आप देख सकते हो, फर्स्ट कलर है इसका ग्रे, ठीक है। देखिए आपको दिखा रहा हूँ, फर्स्ट कलर ग्रे ग्रे है और सेकंड कलर जो है रेड और थर्ड कलर जो है ऑरेंज है, ठीक है। तो फर्स्ट कलर को हम यहाँ पर ग्रे कर देंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर मोबाइल पे। तो हम देखिए यहाँ पर फर्स्ट बैंड लिखा हुआ है, तो चलिए इसको हम फर्स्ट कलर को ग्रे कर देंगे। तो ग्रे आप देख सकते हो यहाँ पर ग्रे है आठ नंबर पे, तो मैंने ग्रे कर दिया फर्स्ट, फर्स्ट कलर को। और सेकंड कलर को आपको क्या करना है, रेड, ठीक है। तो हम सेकंड कलर को रेड कर देंगे फ्रेंड्स। तो सेकंड कलर रेड हो चुका है फ्रेंड्स। अब थर्ड कलर ऑरेंज है, तो ऑरेंज ही रहने देना है हमको, तो चलिए ऑरेंज कर दिया। तो इसका ओम्स आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बिरासी किलो ओम्स हुआ, ठीक है। ये जो रेजिस्टेंस है इसका बिरासी किलो ओम्स हुआ, ठीक है। तो आपको हम यहाँ मल्टीमीटर में चेक करके दिखा देते हैं कि ये सही काम कर रहा है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर बिरासी किलो ओम्स रेजिस्टेंस दिख रहा है। तो इस मल्टीमीटर में भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो मैंने 200 की, 200 किलो ओम्स के रेंज में रखा हूँ मल्टीमीटर को, और हम अब लीड को एक एक करके लगाएंगे फ्रेंड्स। चलिए, तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने रेजिस्टेंस को मल्टीमीटर के लीड के साथ कनेक्ट कर दिया हूँ, और आप देख रहे हो यहाँ पर इक्यासी पॉइंट सिक्स ओम्स दिख रहा है, ठीक है, इक्यासी पॉइंट छः ओम्स दिख रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो बिरासी किलो ओम्स दिख रहा है, क्योंकि इसका लास्ट वाला जो है गोल्डन कलर है तो पाँच परसेंट कम बेसी हो सकता है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा कमाल की ऐप्स है फ्रेंड्स ये, आप देख सकते हो, इसे आप यूज कर सकते हो। मैंने आपको जानकारी दे दिया। तो मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। आप ट्राई करना अभी अभी इस वीडियो को देखने के बाद ही आप जाके ट्राई कीजिए इसको। और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। तो thank you, thank you so much friends.